पर दो छोली मेरी या मोहमद लोटे कर में न जाओंगा खाली पवंदीप राजन अरुनिता कांजिलाल आजकल खूब चर्चा में हैं दोनों कभी अपने सिंगिंग तो कभी अपने रुमान के कंदास के लिए खबरों में बने रहते हैं पवंदीप और अरुनिता के चाहने वाले हमेशा दोनों को साथ देखना चाते हैं अरुदीप भी अपने फैंस को हमेशा खुद से जोड़ी खबरों से रूबरू करवाते रहते हैं हमेशा रुदीप की फोटोज और विडियो सोशल मीडिया पर चाहे रहते हैं अरुदीब के फैन भी इसकी बात करें तो वो करोरों में हैं, दोनों को सभी खूब पसंद करते हैं यही बज़ा है कि आज सिंगिंग की दुनिया में दूनों खूब नाम कमा रहे हैं कॉंसर्ट से लेकर म्यूजिक आलबम्स तक में अरुदीब का बोल बाला है वही अब सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया है इस वीडियो में पवंदी प्राजन शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं यह वीडियो इंडिन आइडल 12 का है मंच पर पवंदी प्राजन भर तो जोली कवाली का रहे हैं पवंदी प्राजन के इस performance पर सभी वहवा कर रहे हैं वहीं अरुनिता कांजीला भी जूमती नज़रा रही है पवंदी प्राजन की मंत्र मुख्द करने वाली आवाज ने सब के रॉंग ते खरे कर दिये पवंदी प्राजन हार्मोनियम बजा कर अपनी दमदार performance दे रहे सभी पवंदी प्राजन की इस performance को खूब enjoy करते दिखे निहा का कर खूब वहवा करती दिखी वहीं पवंदी प्राजन भी कवाली काते हुए अपनी धुन में खो गए वहीं पवनों के फैन सुनके इस वीडियो को खूब पसंद कर रहे हैं इसके साथ ही सभी एक से बढ़कर एक comments भी कर रहे हैं एक फैन ने लिखा पवंदी प्राजन हर गाने में जान फूब देते हैं एक चाहने वाले ने लिखा पवंदी प्राजन के सिंगिंग का कोई भी दिवाना हो जाएगा एक और फैन ने लिखा पवंदी प्राजन जब इंस्ट्रुमेंट बजा कर परफॉर्म करते हैं तो महफिल लूट लेते हैं एक दूसरे फान ने कहा पवंदीप राजन खुदा से अरुनिता कांजीलाल को अपनी जोली में मांग रहे है वहीं एक यूजर ने कहा पवंदीप राजन की पहाड़ी अवाज दिल जीत लेती है इस तरह के कॉमेंस कर फान्स पवंदीप राजन पर प्यार बढ़सा रहे है साथ ही वीडियो को शेर भी कर रहे है बात करें अरुनिता और पवंदीप राजन के वर्क फ्रंट की तो दोनों इन दोनों अपनी म्यूजिक कॉंसर्ट में बिजी है अरुनिता और पवंदीप हर कॉंसर्ट में अपनी अवास का जादू चला कर सबका दिल जीत लेते है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही आप देख तरे मियो वॉल्फ को जाद जाते हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दें साथ यमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर दें वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया